Welcome to all. I Sandhya Yadav. I am going to explain the first chapter of class six आ रही रवि की सवारी। बच्चों, आशा करती हूँ कि आप सभी कुशल पूर्वक होंगे। तो आइए बच्चों, आज हम सभी कक्षा छः के पहले पाठ का अध्ययन करते हैं, जिसका नाम है आ रही रवि की सवारी। तो सबसे पहले बच्चों, आपको मैं इस पाठ का परिचय कराती हूँ और इसके साथ ही कविता को भी बताती हूँ। कविता। आ रही रवि की सवारी, नौ किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है, बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी, आ रही रवि की सवारी। विहग बंदी और चारण गा रहे हैं कीर्ति गायन, छोड़कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी, आ रही रवि की सवारी। चाहता उछलूं विजय कर, पर ठिठकता देख कर यह रात का राजा खड़ा है, राह में बनकर भिखारी, आ रही रवि की सवारी। तो बच्चों, आप सभी अब ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसके बाद से मैं अब पाठ का परिचय बता रही हूँ। प्रस्तुत कविता में कवि हरिवंश राय बच्चन ने सूरज को एक राजा मानकर सूर्योदय के दृश्य का वर्णन किया है। इस पावन वेला में प्रकृति में होने वाले सुंदर परिवर्तन का मनोहर चित्रण प्रस्तुत किया गया है। इसके अलावा दिन के राजा सूरज के साथ साथ किरण, बादल और पक्षियों का भी मानवीकरण किया गया है। तो हम सबसे पहले आपको ये बता दें कि इस पाठ के रचयिता कौन है। तो बच्चों, इस पाठ के रचनाकार हरिवंश राय बच्चन हैं, जिनका जन्म 1907 में हुआ था और मृत्यु 2003 में हुई थी। इस पाठ में कवि कह रहे हैं, जब सूर्य की किरणें सूर्योदय के समय फैलती हैं तो उस समय का वातावरण अत्यंत रमणीय लगता है। इसके साथ ही जो भी परिवर्तन होता है उन सब का कवि ने मनोहर चित्रण किया है। कवि ने दिन का राजा सूर्य और रात का राजा अंधकार को कहा है, क्योंकि दिन में सूर्य की किरणें धरती को प्रकाशित करती हैं। अब पाठ का भावार्थ कविता के साथ। आ रही रवि की सवारी। रवि यानी सूरज, सवारी यानी वाहन, अर्थात कवि कहता है कि सुबह में सूर्य की कोमल किरणें चारों ओर फैल रही हैं। नौ किरण का रथ सजा है। नौ किरण यानी सूर्योदय के समय की रोशनी, अर्थात ऐसा लगता है जैसे सूर्य इन किरणों के रथ पर सवार होकर आगे आगे बढ़ता चला आ रहा है।
कली कुसुम से पथ सजा। कली कुसुम यानी कलियाँ और फूल, पथ यानी मार्ग, अर्थात सूर्य की सुनहरी किरणें जब कलियों और फूलों पर पड़ती हैं तो वे प्रफुल्लित हो उठती हैं। ऐसा लगता है जैसे सूर्य के आगमन की खुशी में वे उसका स्वागत करने के लिए उसके मार्ग में बिछ गई हैं। ऐसा लगता है जैसे फूल और कलियों से सूरज का रास्ता सजाई हों। बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी। शब्दार्थ, अनुचर यानी सेवक, पोशाक यानी वस्त्र, स्वर्ण का अर्थ होता है सोना और धारी का मतलब होता है धारण करने वाला। अर्थात सूर्य की किरणें बादलों पर पड़ती हैं, जिससे यह प्रतीत होता है कि सोने का वस्त्र धारण किए हुए बहुत सारे सेवक रथ के साथ आगे बढ़ रहे हैं। आ रही रवि की सवारी। और अंतिम में कवि कहते हैं कि प्रातः काल सूर्य की किरणें चारों ओर फैल रही हैं। अब दूसरा, विहग बंदी और चारण गा रहे हैं कीर्ति गायन। शब्दार्थ, विहग यानी पक्षी, बंदी यानी कैदी, चारण राजाओं और महाराजाओं की कीर्ति का यशगान करने वाले, कीर्तिगान यश का गीत। अर्थात इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि सूर्य की किरणों की शोभा देख देखकर पक्षीगण अत्यंत प्रसन्न हो रहे हैं और प्रसन्नचित्त होकर चहचहा रहे हैं और सूर्य का गुणगान और यश भी गा रहे हैं। छोड़कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी। तारकों नक्षत्र, फौज, सेना या तारों का समूह। अर्थात सूर्य का प्रकाश फैलते ही रात के समय आकाश को सुशोभित करने वाले तारे लुप्त हो जा हो गए हैं। आ रही रवि की सवारी, सूर्य की किरणें उषा काल में चारों ओर फैल रही हैं। और अब अंत में कवि क्या कहना चाहता है इसको हम बताते हैं, तो बच्चों ध्यान से सुनिएगा। चाहता उछलूं विजय कर पर ठिठकता देख कर यह। शब्दार्थ, विजय यानी जीत, ठिठकना रुकना या स्तब्ध हो जाना। अर्थात सूर्य का फैलना फैलता प्रकाश रात के अंधकार पर विजय जैसा लगता है। कवि खुशियां मनाना चाहता है और वह उछलना कूदना चाहता है, पर अचानक रुक जाता है। रात का राजा खड़ा है राह में बनकर भिखारी। अर्थात उसे रात के राजा अंधकार का ध्यान आता है। कवि को अंधकार की दयनीय स्थिति पर दया आती है। उसे लगता है जैसे बेचारा अंधकार सूर्य से अपना अस्तित्व न मिटाने की भीख मांग रहा है। आ रही रवि की सवारी, सूर्य की किरणें प्रातःकाल चारों ओर फैल रही हैं। Okay, thank you.